तो क्वेश्चन हमें क्या दिया है? You have two solution A and B. तो हमारे पास दो solution है, दो अलग अलग टेस्टों में दो अलग अलग solution है, वो है ए और B. ए और B हमारे पास दो solution है। The pH of solution A is six, तो एक जो solution A है उसका जो pH है वो है सिक्स, और दूसरा क्या है, pH of solution B is eight, और दूसरे का क्या है, 8 है। Which solution has more hydrogen ions concentration, which of this is acidic and which is basic. ये हमें क्या पूछा है? ये हमें पूछा है कि सबसे पहले हमें बताओ हमें कि H plus ions किस में ज़्यादा रहेंगे, और साथ ही साथ which of this is acidic और basic, और कौन सा acidic है और कौन सा basic है, ये हमें पूछा है। तो A या B में से हमें बताना है कौन सा acidic है या कौन सा basic है, और साथ ही साथ ये भी बताना है कि किसके अंदर H plus ions ज़्यादा रहेंगे। तो देखो हमने एसिड का जो कैरेक्टरिस्टिक देखा है उसमें हमें पता है कि acid H plus ions release करते हैं और बेस रहते हैं वो O H minus ion release करते हैं। तो बेस की तो बात ही छोड़ दो, क्योंकि हमें H plus ions चाहिए। तो hydrogen ion कौन रिलीज करता है? वो करते हैं एसिड। तो फर्स्ट तो हमारा आंसर आ गया एसिड, कि एसिड का ज़्यादा रहता है concentration. Which of the solution has more concentration, more hydrogen ions. तो एसिड के पास ज़्यादा hydrogen ion रहता है, तो मतलब क्या हो गया, एक तो हमें आंसर पता चल गया कि एसिड है वो। अब लेकिन सिक्स या 8 में से कौन सा एसिड है, तो देखो इसके लिए हम एक पीएच पेपर देखेंगे। पीएच पेपर में क्या रहता है, पीएच पेपर में सेवन जो रहता है वो न्यूट्रल रहता है, और जो सेवेंथ के लेफ्ट साइड में रहता है वो acidic रहता है, और सेवेंथ के राइट साइड में basic रहता है या फिर अल्कलाइन रहता है। तो देखो सिक्स क्या है, इधर सिक्स हमें क्या दिख रहा है, सिक्स हमें दिख रहा है ए, तो सिक्स क्या है, सिक्स है acidic. तो मतलब क्या हो गया हमारा कि जो ए है, solution A है वो acidic है, और साथ ही साथ क्या है उसके अंदर हाइड्रोजन का concentration ज़्यादा है, क्योंकि जो B रहता है उसके अंदर हाइड्रोक्साइड का concentration ज़्यादा रहता है, OH माइनस का concentration ज़्यादा रहता है, ना कि H plus का concentration ज़्यादा रहता है। तो हम आंसर कैसे लिखेंगे अब, अब pH value of less than seven indicate an acidic solution. अब जो लेस देन सेवन रहता है मतलब सेवन से जो कम रहता है वो acidic solution दिखाता है, जैसे six five four three two one zero. और उसके बाद क्या रहता है, मोर देन सेवन जो रहता है इंडिकेटर basic solution, और सेवन से जो ज़्यादा रहता है वो basic solution दिखाता है, 8 से लेके 14 तक जो रहे। उसके बाद since solution A has more hydrogen ion concentration, तो जो hydrogen ion का concentration है वो ए में ज़्यादा है। ए में क्यों ज़्यादा है, ए में इसलिए ज़्यादा है क्योंकि न्यूट्रल के बाद जब हम पीछे चलते जाएंगे तो सिक्स क्या है, थोड़ा कम acidic है, फाइव क्या है, थोड़ा उससे उससे थोड़ा सा ज़्यादा, ये इससे थोड़ा ज़्यादा, इससे थोड़ा ज़्यादा, तो मतलब उल्टा चलते हैं हम लोग इससे, seven six five four three two one. और जो ये, ये रहता है, ये जो रहता है ये एच सी एल रहता है इधर, और ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा acidic रहता है ज़ीरो पे। तो ये हमने समझ लिया कि क्या रहता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, सॉरी हाइड्रोजन का समझ लिया है कि किस में ज़्यादा H plus ions रहते हैं, तो रहते हैं वो एसिड में ज़्यादा H plus ions. तो क्या हो गया, solution A is acidic और solution B is basic. तो आशा करता हूँ आपको जो ये क्वेश्चन है ये समझ आ गया होगा। तो अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।